Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज हम प्लाजो पैंट की डिज़ाइन बनाएंगे। ये पेपर मेरा साढ़े तीन इंच का है और जो मेरा बीच का मार्किंग है ये मेरा डेढ़ इंच का है। ऐसे लुप्स बहुत सारा कट कर लिए हैं। ये लुप्स का लंबाई है ढाई इंच। अब इसको यहाँ पे पेपर के ऊपर ऐसे रखेंगे फ्रेंड, और यहाँ से ऐसे इसको ऐसे फोल्ड करके और इसके ऊपर से सिलाई चला लेंगे। फिर एक के बाद एक ऐसे रखेंगे और ऐसे ही फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे। ऐसे करके हम सारे को रेडी कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, एक तरफ का मेरा बन के रेडी हो चुका है और यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब इस साइड ऐसे लूप लेंगे और अंदर डाल के यहाँ से इसके ऊपर से सिलाई चला लेंगे इस तरह से। फिर इसको ऐसे अंदर डालेंगे और यहाँ से ऐसे करके ऊपर से एक सिलाई चला लेंगे। फिर इसको ऐसे अंदर डाल के और एक बराबर ऐसे करके यहाँ से सिलाई को चला लेंगे। ऐसे करके हम सारे डिज़ाइन को बना के रेडी कर लेंगे। देखिए फ्रेंड, मेरा बन के रेडी हो चुका। अब यहाँ से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे और पेपर को भी दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा कट कर लेंगे। अब ये मेरा एक कपड़ा है जिसका चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है और डिज़ाइन को यहाँ पे ऐसे ऊपर रखेंगे और यहाँ से एक सीधी सिलाई चला लेंगे और यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब कपड़े को ऐसे बाहर के साइड निकाल कर और यहाँ से एक फोल्ड करेंगे ऐसे और एक बार और ऐसे फोल्ड करके इसको हाइड कर लेंगे और यहाँ से इसके ऊपर से एक सीधी सिलाई चला लेंगे। और यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी कट कर देंगे और इसके साइड में भी एक और सिलाई को चला के रेडी कर लेंगे। इसको आप बाजू के डिज़ाइन पे भी बना सकते हैं और इसका लंबाई डिज़ाइन बनने के बाद साढ़े तीन इंच का है, तो प्लाजो में से साढ़े तीन इंच हम कम कर देंगे। कम कर साढ़े तीन इंच हम कम कर दिए हैं और इस डिज़ाइन को ऐसे ऊपर रखेंगे फ्रेंड और इसके ऊपर से एक सीधी सिलाई चला के रेडी कर लेंगे।
और धागे को कट कर लेंगे और पीछे करके यहाँ से आगे ऐसे ओपन कर लेंगे फ्रेंड और इसके ऊपर से एक सीधी सिलाई चला लेंगे। देखिए बन गया डिज़ाइन। अब पीछे करके पेपर को निकाल लेंगे। देखिए डिज़ाइन मेरा बन के रेडी हो गया। डिज़ाइन आपको कैसा लगा? ऐसे ही दोनों प्लाजो हम बना के रेडी कर लिए फ्रेंड। डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।